नमस्कार, मैं हूँ राजीव और आप देख रहे हैं GHUMTA HUA AAINA। थियेटर में टाइमिंग का बड़ा महत्व होता है। अभिनय के दौरान ही नहीं, मंच पर आने और जाने की टाइमिंग भी अगर साध ली जाए तो दर्शक देर तक उससे प्रभावित रहते हैं। कमोबेश यही बात जिंदगी पर भी लागू होती है। दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग यूं तो लंबे समय तक प्रशासनिक सेवा से जुड़े रहे, लेकिन अभिनय के शौकीन भी वे खूब रहे हैं। शायद इसलिए उन्होंने राजनीति के मंच पर अपने आने और जाने की टाइमिंग को इस तरह साधा कि वे जब तक रहे चर्चा में बने रहे और जब उन्होंने मंच छोड़ा तब भी उनकी ही चर्चा हो रही है। जी हां, गुरुवार शाम दिल्ली के सियासी गलियारे में तब अचानक गहमागहमी बढ़ गई जब ये खबर आई कि उपराज्यपाल नजीब जंग ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। हालाँकि प्रधानमंत्री ने अभी उनके इस्तीफे को स्वीकार नहीं किया है और उन्हें अपने पद पर बने रहने का निर्देश दिया है। देखते हैं ये रिपोर्ट। दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग के इस्तीफे ने सियासी गलियारे में सनसनी फैला दी है। नजीब जंग के कार्यकाल में लगभग डेढ़ साल का वक्त था, लेकिन उसके पहले ही अपनी कुर्सी को अलविदा कह उन्होंने एक बार फिर से कई सवाल खड़े कर दिए हैं। 2013 में इस पद पर श्री जंग की नियुक्ति हुई थी। उस वक्त केंद्र में मनमोहन सिंह के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार और दिल्ली में शीला दीक्षित की सरकार थी। 2014 में मोदी सरकार आई, उस वक्त पिछली सरकार द्वारा नियुक्त कई प्रदेशों के राज्यपालों को बदला गया, लेकिन दिल्ली में नजीब जंग की कुर्सी बरकरार रही। इस बीच दिल्ली में दो बार चुनाव हुए, दोनों बार आम आदमी पार्टी की सरकार बनी, लेकिन नजीब जंग के साथ आम आदमी पार्टी की जंग चलती रही। आम आदमी पार्टी के दो शासनकाल के दरमियान एक साल तक लगे राष्ट्रपति शासन में भी जंग ने ही राज्य की सरकार चलाई। मोदी सरकार के साथ जंग का समीकरण ठीक रहा, लेकिन दिल्ली सरकार के साथ उनकी खींचतान खुलकर सामने आती रही। मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के साथ उनकी तनातनी तो आम बात हो गई थी और इतनी बढ़ गई कि मामला अदालत तक जा पहुंचा। दरअसल लड़ाई इस बात की थी कि दिल्ली किसकी है। जी हां, किसकी है दिल्ली, यह मामला तो अब तक सुलझा नहीं है और यह भी नहीं कहा जा सकता है कि जंग के जाने पर जंग खत्म हो गई। कहा यही जा रहा है कि नजीब जंग दोबारा शिक्षण के काम में जाना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने इस्तीफा देने का फैसला किया है। दिल्ली के उपराज्यपाल बनने से पहले वो जामिया मिलिया इस्लामिया में कुलपति भी थे, लेकिन इस्तीफे के सवाल पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। सवाल यही है कि आखिर जंग को जाना क्यों पड़ा? क्या केंद्र की तरफ से कोई दबाव था या फिर जंग अपनी मर्जी के मुताबिक पद छोड़ गए? दिल्ली के इस नए सियासी नाटक की समीक्षा के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं देशबंधु दिल्ली के ब्यूरो चीफ अनिल सागर। अनिल जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सियासी मंच से जंग की एग्जिट इस नाटकीय तरीके से होगी यह अनुमान किसी को नहीं था, क्योंकि जब जंग के इस्तीफे के बाद गृह सचिव से इस बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि एक दिन पहले ही उन्होंने हमसे मुलाकात की थी, लेकिन ऐसा कोई संकेत नहीं मिला था। शुक्रवार को ही गृह मंत्रालय के अधिकारियों के साथ नजीब जंग की मुलाकात होने वाली थी, उससे एक दिन पहले ही उन्होंने इस्तीफा देकर सबको हैरान कर दिया है। अनिल जी, सवाल यह है कि क्या दिल्ली में जंग के बदले किसी और को लाने की तैयारी हो रही है, जिसकी भनक गृह मंत्रालय तक को नहीं लग पाई?
देखिए, जब से Congress की सरकार केंद्र से गई है उसके बाद आपने देखा कि कई राज्यपाल और उपराज्यपालों ने अपने अपने पदों से इस्तीफा दे दिया था। खुद केरल से जब मुख्यमंत्री, दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित जो वहाँ पे राज्यपाल थीं, उन्होंने भी इस्तीफा दी थी। और एक परंपरा भी रही है कि जब भी केंद्र की सरकार जाती है तो विभिन्न राज्यों के जो गवर्नर, राज्यपाल और उपराज्यपाल होते हैं वो अपने अपने पदों से इस्तीफा दे देते हैं। जो जंग के कार्यालय और जंग के जो नज़दीकी सूत्रों से हमारी बातचीत हुई, उनका कहना था कि जंग साहब, बल्कि जंग साहब ने खुद भी कहा एक मीडिया कर्मियों से कि मैं खुद भी इस्तीफ़ा की पेशकश लेकर के गया था, लेकिन तब मुझे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आप अभी काम करते रहिए। इसमें कोई संदेह नहीं है, उन्होंने शायद अपनी सम्मानजनक विदाई को पहले भी चूज़ किया था कि हम विदा हो जाएं, लेकिन वो चलते रहे और शायद ये दोनों पक्षों को ये सूट भी कर रहा था, दोनों पक्षों को स्वीकार्य भी था। इधर नजीब जंग साहब भी अपनी पारी खेल रहे थे, उधर भारतीय जनता पार्टी नीत जो केंद्र की सरकार है वो भी अपनी पारी खेल रही थी। लेकिन यहाँ पर अचानक जो आने का एक हुआ है, ये बिल्कुल सही है कि नजीब जंग साहब 25 तारीख को, यानी रविवार क्रिसमस जो था उनका गोवा में मनाने का प्रोग्राम था, परिवार के साथ उन्होंने छुट्टी के लिए आवेदन भी आवेदन भी किया था और वो आवेदन वहाँ पे स्वीकार भी हो गया था।
आवेदन किया था,
उन्होंने दिल्ली के मुख्य सचिव से ये कहा था कि मैं गोवा में रहूँगा और आप मुझसे संपर्क में रहिएगा, किसी भी कार्य के लिए कोई भी बात हो तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। लेकिन एक दिन पहले गुरुवार को उनकी कुछ अधिकारियों से बातचीत हुई, उसके बाद उन्होंने पहले अपने कार्यालय के वरिष्ठ अधिकारियों को बुलाया और उन्होंने कहा कि कल की सभी बैठकें रद्द कर दीजिए। अधिकारियों को कुछ समझ में नहीं आया। उन्होंने अगले दिन यानी शुक्रवार को 12 बजे तक औपचारिकता के जितने कार्य थे वो निपटाए और 3 बजे सभी कार्यालय के लोगों को कहा कि मैं आपको ब्रीफ करना चाहता हूं। तो 3 बजे की ब्रीफिंग में उन्होंने ये ऐलान किया कि मैं इस्तीफा दे रहा हूं।
इस्तीफा दे रहा हूँ।
तो इसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। ये बिल्कुल
इसका मतलब है कि अपने इस्तीफे को उन्होंने काफ़ी गोपनीय रखा, या ये भी हो सकता है कि वो काफ़ी सोच विचार में लगे हुए थे और एक समय ऐसा आया जब वो सोच लिए कि हाँ अब इस्तीफा दे देना चाहिए और वो इस्तीफा दे दिए। क्या ऐसा ही माना जाए?
बिल्कुल आ, आ, मेरी जो जानकारी में आया है वो ये कि इस्तीफा भी उन्होंने अपने एक दूत के ज़रिए गृह मंत्रालय तक पहुंचाया।
जो बाद में प्रधानमंत्री कार्यालय पहुंचा। और अभी चूंकि राष्ट्रपति दिल्ली में नहीं है तो ये कहा जा रहा है कि 10 दिन बाद इस पर आगे की कार्रवाई होगी। लेकिन सबसे बड़ी जो बात है वो ये कि ये वास्तव में आम आदमी पार्टी के नेताओं को भी ये झटका लगा कि आखिर ऐसा क्या हो गया।
केजरीवाल सरकार के साथ उपराज्यपाल के टकराव जगजाहिर रहे। लगभग 22 महीने चले झगड़े में एक वक्त ऐसा भी आया जब केजरीवाल ने जंग पर मोदी का एजेंट होने का आरोप तक लगा दिया। इस झगड़े की एक बानगी आइए देखते हैं। आम आदमी पार्टी की सरकार और दिल्ली के उपराज्यपाल के बीच प्रारंभ से ही रिश्ता छत्तीस का रहा। 2013-14 में उनचास दिनों की पहली पारी में आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली विधानसभा में जन लोकपाल विधेयक पेश करने पर जंग की आपत्ति को लेकर उनसे भिड़ गई थी। पार्टी ने उनके फैसले पर संदेह प्रकट करने के लिए रिलायंस में उनके काम कर चुकने का भी मामला उठाया था। इसके बाद फरवरी 2015 के चुनावों में भारी बहुमत हासिल कर सत्ता में आई Arvind Kejriwal सरकार ने जंग पर बार बार प्रशासन में बाधा डालने, भाजपा की शह पर काम करने और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं भाजपा अध्यक्ष अमित शाह के एजेंट के तौर पर काम करने का आरोप लगाया। लेकिन जंग ने पूरी दृढ़ता से यह साफ किया कि वह बस संवैधानिक प्रावधानों का अक्षरशः पालन कर रहे हैं और एक बार तो यहां तक कह दिया कि दिल्ली की राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के संदर्भ में सरकार का मतलब दिल्ली का उपराज्यपाल होता है। दूसरी पारी में पहला टकराव जंग द्वारा वरिष्ठ नौकरशाह शकुंतला गैमलिन को जून 2015 में दिल्ली सरकार की कार्यकारी मुख्य सचिव नियुक्त किए जाने के कुछ दिन के अंदर ही हुआ। अपनी आपत्ति के बाद भी गैमलिन को नियुक्त किए जाने पर केजरीवाल ने इस फैसले को असंवैधानिक करार दिया। भ्रष्टाचार निरोधक शाखा टकराव की दूसरी वजह बना। एक ऐसा समय भी आया जब एक ही पद के दो प्रमुख हो गए, एक उपराज्यपाल द्वारा नियुक्त एम के मीना और दूसरे आप सरकार द्वारा नियुक्त एस एस यादव। दिल्ली महिला आयोग की प्रमुख की नियुक्ति में भी सरकार एवं उपराज्यपाल के बीच टकराव हुआ। तो अनिल जी, क्या जंग के इस्तीफे के पीछे दिल्ली सरकार से टकराव भी एक वजह है? क्या केजरीवाल सरकार के साथ सीधे टकराव के बजाय किसी ऐसे व्यक्ति को उपराज्यपाल के पद पर मोदी सरकार बैठाना चाहती है जो बेहतर कोऑर्डिनेशन के साथ काम कर सके?
देखिए, इसमें कोई संदेह नहीं है कि Arvind Kejriwal हर मुद्दे को सही तरीके से भुनाना जानते हैं।
जी।
Arvind Kejriwal ने उपराज्यपाल की हर फाइल की नोटिंग को पब्लिक डोमेन में लाके खड़ा कर दिया, चाहे वो स्वाति मालीवाल की नियुक्ति का मामला हो, चाहे वो गृह सचिव की नियुक्ति का मामला हो, चाहे वो मुख्य सचिव की नियुक्ति का मामला हो, और कई मसलों पर दोनों को अलग-अलग तरीके से समझौते भी करने पड़े, कई नियुक्तियों पर एक दूसरे को समझौते भी करने पड़े।
जी।
और कहीं ना कहीं इस पूरी लड़ाई में दिल्ली और देश में एक संदेश Arvind Kejriwal देने में कामयाब रहे कि जो दिल्ली के उपराज्यपाल हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इशारे पर उनको काम करने नहीं दे रहे हैं। तो इस टकराव से जितना फ़ायदा Arvind Kejriwal को हो रहा था, उतना ही नुकसान भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि को भी हो रहा था। इसमें कतई कोई संदेह नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो इस संदेश को झूठा साबित करने में बुरी तरीके से विफल रहे हैं। तो इसमें एक एक कारण बिल्कुल ये हो सकता है कि जो टकराव बार बार हो रहा, टकराव से ज़्यादा ख़राब था कि एक ये परसेप्शन बन गई थी, एक ये धारणा बन गई थी कि मोदी सरकार जो है वो केजरीवाल को काम नहीं करने दे रही है, जबकि सच्चाई ये है कि इस पूरे साल भर में केजरीवाल ने दिल्ली में विकास के साथ साथ अपनी पार्टी के विकास पर अत्यधिक फोकस किया है। इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है।
लेकिन एक बात ये भी तो आ रही है अनिल जी कि बार बार केजरीवाल जिस प्रकार केजरीवाल और जंग साहब के बीच जिस प्रकार टकराव की स्थिति बनी रही, ये एक ये भी तो उनके जो बात आ रही है कि केजरीवाल जो हैं वो काम नहीं करना चाहते और बार बार अपने जो नाकामियां हैं उसको छुपाने के लिए केंद्र सरकार और जंग के ऊपर ये बात छोड़ देते हैं।
जी। बिल्कुल, मैं मैंने जैसा कहा है कि पूरे साल भर में उन्होंने अपने संगठन को मजबूत किया है। उन्होंने दिल्ली के बाहर बहुत सारे समाचार पत्रों में विज्ञापन दिए, अपने काम को अपने काम को वहाँ तक पहुँचाया, वहाँ की जनता तक, वहाँ के संगठन को दुरुस्त किया, वहाँ की इकाइयाँ बनाई, वहाँ पर जाकर के लोगों में ये संदेश दिया कि दिल्ली में बहुत अच्छा कार्य हो रहा है। उन्होंने देश भर में ये संदेश फैलाया, दुनिया के कई प्रतिष्ठित संस्थानों को दिल्ली में आमंत्रित किया, या यूँ कहें उनको उन, ऐसा वातावरण तैयार किया कि वो लोग दिल्ली आएँ और दिल्ली के कामकाज को देखें और सराहें। और कई जो अलग अलग कार्य हैं उनकी नींव रखी है। हालाँकि वो अभी आने वाले दिनों में वो शेप लेंगे, उनका मुहूर्त जो है ज़मीन पे वो काम अभी आने वाले वर्षों में दिखेंगे। लेकिन ये बिल्कुल सही है कि बहुत, देखिए, बहुत ही चालाकी से Arvind Kejriwal ने एक टीम बनाई है। मनीष सिसोदिया दिल्ली संभालते हैं, मनीष सिसोदिया प्रशासनिक कामकाज देखते हैं। चूंकि केजरीवाल ने अपने पास कोई पद नहीं रखा, केजरीवाल ने ये आज नहीं तय किया है कि हम दिल्ली और देश में खुद को बढ़ाएंगे। कैसे बढ़ाएंगे? वो ऐसे बढ़ाएंगे कि मैं कोई विभाग नहीं लूंगा, मनीष सिसोदिया को विभाग सारे दे देते हैं, मनीष और बाकी जो सहयोगी हैं वो इस कार्य को आगे बढ़ाएंगे।
मतलब मनीष सिसोदिया की जो टीम है वो काम कर रही है और Arvind Kejriwal पूरे देश में अपनी पार्टी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं, ऐसा माना जाए?
आ, बिल्कुल। और जब Arvind Kejriwal दिल्ली आते हैं तो वो इतना प्रभावी तरीके से अपना संदेश या अपने मुद्दे कह जाते हैं कि बाकी जो राजनीतिक दल हैं वो उसमें उलझे रहते हैं और केजरीवाल आगे जाकर के वो दूसरे राज्य में नया धमाका कर देते हैं।
जी।
तो वो अपना कार्य बहुत ही खूबसूरती से, बड़ी तैयारी से, बड़ी योजनाबद्ध तरीके से कर रहे हैं।
लेकिन अनिल जी, मेरा अभी भी ये सवाल यही है कि आखिर जंग के बाद कौन, जो भाजपा को यहाँ जिस प्रकार जंग भाजपा के लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार कर रहे थे, ऐसा कहा जा रहा था और केजरीवाल जो आरोप हमेशा लगाते रहे हैं, अब जंग के बाद कौन, नजीब जंग के बाद कौन?
देखिए, मुझे लगता है एक प्रशासनिक कुशल जो प्रशासक होगा वो ऐसा व्यक्ति लेकर के आएगा दिल्ली की राजनिवास में, दिल्ली के राजनिवास में, जो विवादों से बिल्कुल परे हो। तो जितने नाम अभी चल रहे हैं, जिसमें किरण बेदी या बी एस बस्सी साहब, तो मुझे नहीं लगता व्यक्तिगत तौर पर कि ऐसा कोई नाम वो लेकर के आएँगे जो पहले ही इस बात के लिए प्रचारित रहा हो या है कि उसके और केजरीवाल के बीच में विवाद है। अनिल बैजल इस पूरी कवायद में इसलिए बड़े फिट बैठते हैं, एक तो वो जो भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस से कई जुड़े हुए संस्थान हैं जिनसे उनके अच्छे संबंध हैं, नज़दीकी संबंध हैं, प्रधानमंत्री कार्यालय में एक वरिष्ठ अधिकारी हैं, उनसे उनके बहुत नज़दीकी संबंध हैं। ये कुछ पहलू हैं। अनिल बैजल जो हैं वो कुशल प्रशासक भी हैं, देश के कई प्रतिष्ठित पदों पर रहे हैं, दिल्ली में उनका अनुभव है, दिल्ली के प्रशासन में भी उन्होंने योगदान दिया है, डीडीए के वीसी रहे हैं, दिल्ली प्रशासन में भी उन्होंने काम किया है और इसके अलावा यूडी सेक्रेटरी थे, शहरी विकास मंत्रालय उन्होंने देखा है, तो गृह सचिव रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अनिल बैजल के अलावा अगर आरएसएस का इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा तो हो सकता है कोई एकदम नया नाम सुनने को मिल जाए, जिस जिसमें एक नाम मुझे अभी सुनने में आया है, जब प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ एक वरिष्ठ पत्रकार थे जिनकी जो आइडियोलॉजी है वो संघ से प्रेरित बताई जाती है, उनका नाम है अशोक टंडन। अब एक नया नाम अशोक टंडन का भी निकल करके आ रहा है। एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा राजीव जी कि अब जो भी उपराज्यपाल आएंगे वो ऐसा चाहेगी भारतीय जनता पार्टी कि वो देखने में बड़े सौम्य हों, बातचीत में बहुत सौम्य हों और विवाद कतई पैदा ना करें जिससे केजरीवाल को फायदा हो। क्योंकि देखिए, केजरीवाल अगर आज विवाद खड़ा कर दे भारतीय जनता पार्टी, तो केजरीवाल उसी विवाद के दम पर अपनी पूरी इमेज को रीबिल्ड कर लेंगे, पूरे देश में वो अपनी आप अपनी छवि को और विस्तारित कर लेंगे। तो मुझे ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो ऐसी चूक या ऐसी गलती नहीं करेगी, वो एक सौम्य सुलझे हुए कुशल प्रशासक को लाएगी ताकि वो एक एक जो धागे हैं उन मुद्दों को जोड़ जोड़ करके मुद्दों पर Arvind Kejriwal को मात देने की तरफ आगे बढ़ें, लेकिन अना अनावश्यक विवाद पैदा नहीं करेंगे।
उपराज्यपाल के इस्तीफे पर भी पार्टियों के बीच मतभेद खुलकर सामने आ रहे हैं। Congress कह रही है कि इसमें मोदी सरकार और केजरीवाल के बीच साठगांठ है। Congress के Ajay Maken ने कहा कि ये असम्मानजनक विदाई है। मोदी सरकार और केजरीवाल में क्या डील हुई है जिससे जंग साहब को जाना पड़ा। उन्होंने यहां तक कह डाला कि अगर केंद्र किसी आरएसएस के पिट्ठू को दिल्ली में लाएगी तो Congress इसका कड़ा विरोध करेगी।
Najeeb Jung जी ये चौथे उसी उसमें उपराज्यपाल थे जो 9 जुलाई 2013 में आए और तीन वर्ष के अंदर उनको यहाँ से जाना पड़ा। और इसको मैं अनसेरेमोनियस एग्जिट मैं कहना चाहूँगा। और ज़ाहिर सी बात यह है कि इस अनसेरेमोनियस एग्जिट के पीछे कारण क्या है, यह तो केंद्र सरकार को बताना पड़ेगा। साथ ही साथ में हम लोग ये भी जानना चाहेंगे कि केजरीवाल जी और नरेंद्र मोदी जी के बीच में आपस में क्या डील हुई है जिस वजह से इनको हटाया गया।
वहीं बीजेपी नेता Satish Upadhaya कहते हैं कि ये जंग साहब का निजी फैसला है, इसका सम्मान किया जाना चाहिए। इस बीच दिलचस्प बात यह रही कि शुक्रवार सुबह Arvind Kejriwal नजीब जंग के घर मिलने पहुँचे और दोनों के बीच करीब आधे घंटे बातचीत चली। इस चर्चा पर Arvind Kejriwal का कहना है कि खट्टा मीठा तो जिंदगी में चलता रहता है, उन्होंने चाय पर बुलाया था इसलिए आया था, उन्होंने इस्तीफा पर्सनल वजह से दिया है।
कुछ भी आइडिया नहीं था। आ, पहले मीडिया से ही पता चला और फिर मैंने एलजी साहब को फोन किया, उन्होंने कहा कि वो पर्सनल कारणों से उन्होंने इस्तीफा दिया है। तो मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि जिंदगी में वो जो भी आगे करें उसमें उनको सफलता मिले। खट्टा मीठा तो चलता रहता है जिंदगी में।
अब अहम सवाल यह है कि दिल्ली की कमान किसके हाथ में आएगी, अनिल बैजल, किरण बेदी या अशोक टंडन? क्या इससे दिल्ली की सत्ता को साधने में केंद्र को आसानी होगी या जंग के बाद भी अमन के आसार नहीं होंगे? नजीब जंग राजनीति से तो फिलहाल जाने की तैयारी में हैं, लेकिन इसकी गलियाँ भी दिल्ली की गलियों की तरह अपनी ओर खींचती हैं। तभी तो इब्राहिम ज़ौक कहते हैं, इन दिनों गरचे दकन में है बड़ी कदरे सुखन, कौन जाए ज़ौक पर दिल्ली की गलियाँ छोड़कर। धन्यवाद अनिल जी, जो आपने चर्चा के लिए वक्त निकाला।
Thank you.
आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए DB Live. नमस्कार।